पचले बार फिर से रुख करते हैं जमेर का सिक्षा मंत्री गोविन सिंग डुटासर से खास बात चीत कर रहे हैं सायोगी कोशल जै तो मैं समझता हूँ इनकी इच्छा सकती और विशेश रूप से जो मानिय मुक्यमंत्री जी ने बच्चों के भाविश्य को लेकर के जो चिन्ता व्यक्त की ती और उन्होंने कहा था कि मेरे रहते वे हमारी सरकार के रहते वे बच्चों के बविश्चे के साथ में खिलवार नहीं होना चाहिए उनको डॉक्टर बनना है उनको इंजिनियर बनना है तो जो विज्ञानवर्ग के बच्चे हैं उनकी प्रिक्षा होना मस्ट है और उसके साथ में हमने दसमें की प्रिक्षा करा दी तो मैं समझता हूं यह सरकार की वन्हें मुख्य मंत्री जी की द्रड़ इचा सकती और मादेमिक्षिक्षा बोर्ड के चैर्में जी और तमाम अधिकारी और क्रमचारियों मादेमिक्षिक्षा बोर्ड के अब्दक्ष ड्री जालोरी हम इनसे भी बात करें और पूछेंगे किस तरह से इस चुनौती को सिवकार किया और फिर पूर्ण किया कि रास्तां सरकार का में मुख्य मंत्री जी का अमारे शिक्षा मंत्री जी का पूरी सरकार का पूरा सयोग्रा जिसकी वज़े से उनको भी सेनेटाईज करके दिए गए सबी जगे थर्मल स्क्रेनिंग की विवस्ता सारा कोरोना के जो जो नियम थे सब का पालन करते हुए हमने 20 लाग से अधिक बच्चों की परिक्षा करवाने में हम काम्याब रहे तो इसके लिए सारा श्रे हमारी रास्तान सरकार को मानी मुख्य मंत्री जी को हमारी श्रेक्षा मंत्री जी को जाता है क्योंकि इस समय आपको पता है पूरे हिंदुस्तान की परिक्षाएं सीबी एसी की माननी उच्चनायले ने रोग दी थी उच्चनायले के हमारे एक मागी देवी नाम से विकानेर की किसी ने वहाँ अपील करी थी उसमें हमने जो जवाब दिये माननी सुप्रेम कोर्ट के न्याय दिशों ने उसको स्विकार किया क्योंकि हमने सारी की सारी जो भी जरुरते थी कॉवीट नैंटीन से बचने की वह पूरी करी थी और वह सरकार के माध़ियों से होinkी हमने की उसके बद हमने जो नवाचार की है वो आपके सम्मू के हमने परिक्षा की कोपियों के पेकेट में नंबर ओ पांसर बुक्स साड़े चार सो की जिके तीन सो की जिससे जल्दी चेक होके आ सके ओनलाइन मार्स मंगवाए जिससे यहां जो स्क्रिनिंग में जो टाइम लगता था वो दस पंदरा दिन वो बचा तो यह मादिमिक जिक्षा बूर्ड के इतियास में पहली बार है कि इतने कम समय में यहां पहला रिजल्ट एक महीने के लगबग आता है आपको पता विदीत है हम एक महीने कंदर सारे कक्षा दस तक के सारे रिजल्ट हम दे देंगे तीस तारीकों परिक्षा समापत हुए जिसमें साड़े ग्यारा लाग से उपर बच्चे बेटे हैं और यह कक्षा दस की परिक्षा करवाने का श्रे हमारे माननी शिक्षा मंत्री डोटासरा साब को जाता है सीम साब हम को भी मैंने निवेदन किया था कि 10th की परिक्षा है यदी संबव नहीं हो तो क्योंकि CBSी ने पोस्पोन कर दिये तो अपन भी 10th की निलंबित कर दें तो माननी मंत्री जिने का नहीं बच्चों की करवानी है और हिम्मत रख